पबजी मोबाई में 3.0 अपडेट आ चुका उस अपडेट के अंदर है सेड़ो फोर्स मोड तो उसी मोड की काफी ज़्यादा अमेजिंग टिक्स और टिक्स बताने हो जैसे कि आप देखी सकते हो ग्लाइडर भाई हद से ज्यादा उचा किसे उड़ा सकते हो आप लोग लिए यह यूज करके आप लोग काफी ज़्याद आईज लिए रेंग कुछ कर सकते हो यह सेल्टर की गुफा के इदर बाहर की तरफ आकर बैट और हां यह जो अपडेट ना वाला है और यह जो टिप्स और इस बताने वाला हो यह जो घ्लिच बगरा बताने वाला हो इस सा आप लोगों को यह यूज करके मज़ा आजाएगा जाहां से मैंने एंट्री लिया वाई शेल्टर की गुफा के अंदर वहीं से एकजरी आप लोगों को अंदर एंट्री ले लेना सीधा सामने आते हैं यहां पर यह बॉक्स देखनी को मिलेंगे तो आप लोगों किया करना सतना हो पस पर लिए लेको यह या पर उपर अ करके शलेकर वापस सेड़ो बुलेट वागों यहां पर its को टापड़ यहां पर ग्रननेट आप सलेक्पड़का कर यहां पर लगार मॉग जैसी आप लोग एक बार यह Seltr की उपार आजाओगे ना पानी में गिरोगे तो भी आप वापस उपार टेलिपॉर्ट कर आप देको ध्यान से देको मैं आपको वापस बताते हैं तो करना क्या है आप लोगों को सेड़ो ब्लेड उजगर करके वोकस के पास आना है पानी में गिरते गिरते आप लोग पटा पटना गरनेट की जगह इसका पावर यूज करके उसको एक दम यूज कर लेना होगा बस आप लोग इसका पावर यूज कर लेना होगा इसका पावर यूज कर सकते हो तो देखो अगर आपके पाई सकाई है तो आप लोग क्या करना होगा यहां पर इसना वोच टाउर देखने को मिलता है था है, यहां पर रहने का फाईदा की है कि आपको पाईसें पर कम लेन बात तो क्या है है अप लोग पिरिजन के उपर जो फो फिर्जन वाले जो आइलेंड ऑए है का प्रिजन वाला यूज कर लोगा तो वहां पर यहां प यह जो हाउस देखने को मिलता है यहां पर आप लोग काफी ज़्यादा अमेजिंग ट्रीक बताऊंगा लोकेशन देखलो मैप के अंदर आप यहां पर क्या होता ना कभी कभी वह जो इन्विजिबल डॉर होता ना वहां पर यह इन्विजिबल डॉर के साथ हो देखो जैसे इस डॉर के पास आप जाते हो ना तो आपको बता यह गाइब हो जाता और अंदर एक के रेट रिट रता है जिसके अंदर आपने को शेड़ो पॉलेट वगरा या स्काइदर हो वगरा मिल जाता है ठीक है तो आप लोग को कहना यहां पर एक्जेग लिए लोकेशन पाक है पर उपर के तरफ जाना यहां बेशन काफी ज्यदा मेरी फेवरेट चरीक है आप लोग क्या करना है चोटी सी विंड़ो देखने को मिलते है यह एक जंप लगा कि यहां पर विंड़ो के अंदर चले जाना जाना है यह दोर के जो मतलब ना उदर से एनेमी आए गा उसको य पहले आपको पता है ड्राइवर को जब कुछ भी बेंडेज वगरा हिलिंग करना लगाना रहा तो गाड़ी रोक के लगाना पड़ता था लेकिन आपके टीमेट पास में बेटे बेटे लगा सकते थे लेकिन अब से आप लोग है बेंडेज और पेपसी और सीरिंज यह चीज आप लोग है गाड़ी में बेटे बेटे यूज कर सकते पोईंट नमर फाइव की जो ट्रिक्स है जो एनिमी के उपर वहिकल लेकर रच करते उनके लिए तो 3.0 अपडेट के बाद जब भी आप रच करना तो यहां पर ग्रेपलिंग हो कि यह जो है ग्रेपलिंग हो कि इसक करना एक दम एकजिट करते हैं आप हवा में जाओगे और फटा पटे ना यह हुक एकदम यूज कर लाए जिसी भाई यह हुक यूज करोगे ना तो आप लोग डबल टेप कर रूपते ही आपका यह गलाइडर खुल जाएगा और एनिमी को पता नहीं चलेगा कि आप उपर से बना यह उनके उपर रश करें वह तो मतलब नीचे आप लोगों को डूनते रहेंगे तो यह काफी ज्यादा अमेजिंग ट्रिक है पॉइट नुबर 6 और 7 में मैं आप लोगों को बताऊंगा दो दो ट्रिक ठीक है यहाँ पर दो ट्रिक कवर कर रहा हूं इसलिए 6 और 7 बोल रहा हूं मैं तो यहाँ पर मैपके अंदर लोकीशन देख लो आप लोग यहाँ पर आप लोगो फस्ट ट्रिक स्टाइवर के होगा यहां पर देखो उपपर आजाओ इस वाले डोल के उपपर आप देखो जैसे में करता हूँ यार स्टेप आप लोग करते रहे ना आप लोग काफी जदा इजली यह ट्रिक कर लो पिर आप लोग इने सामने के तरफ जो डोल देखने को मिल रहा ना वो देखो एक्जेक फ़िल नीचे कूद ना और एकदम नीचे कूदते उपर की तरफ लगा देना अब लोग इसके उपर आ जाऊगे या फिर से हुक सूट करते ने या पर काफी उपर आ जाओगा या फिर में आपको पीछे बता तके बाइट भी आप आसके घर जाओ ना यहां पर यहां एर ऐसके आप पूब कर आचे आप दे कई चलिक करना हूँ गया घलाइट कर लोगए घलाइड करोंगे ताभ आप लोग यह फुलाई यूज करके मिनिमम एक हजार बीटर आप ऐसे फुलाई करते करते जा सकते अगर आप लोग सही तरीके से इसको एक दम लेके जाओगे तो अभी मैं ऐसे इसको गुमा रहा हूं बाकि तो मैं खुद गया हूं काफी ज़दा दूर क्योंकि अगर मैं आ आप लोगों को कैसी लगी वाई इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो कमेंट करके बताओ और हाँ वीडियो भी बाकी है रुको मेरे दोस्त पॉइंट नुबर एट में मैं आप लोगों के काफी ज़दा अमेजिंग तरीक बताऊंगा लेकिन यहां पर जब यह कंटेनर आपको पता है आपको है ना मतलब तोडने के लिए काफी जादा दिक्कत होता इसके रस्या नहीं डूंड पाते है यह तीन जगा लोकिसन पे जैसे जोर्जव पूल यास्नाय और पिरजन तो आपको क्या करना गो जो भी एक रसी उपर जा रही हो ना पहले वो इसको लटक स्थिंद्ग में इसके साइड में रहेंगे जो रहेंगे रहेंगे देख यासन आइwać यह इसाइड में रहेंगेता थे कप लिए अपल carried the कुछ ग्लिच हो जाएगा ओटोमेटिक पताने क्या ग्लिच है लेकिन आप लोग कुछ टाइम के लिए यहां पर आवा में रहो गए में चीज तो यह कंटेनर खोलने का फाइदा क्या फाइदा बताता हूं फाइदा भाई साब आप लोगों को लूट बर बर के मिलेगी आप लोगों को पॉइंट नमर 9 में आप लोगों को बताने वाला हो यह जो बाई साब मिलता पाउर की चिमनी देखने को मिलती ने टूटी फूटी इसके टॉप पे आप लोग के से जा सकते हो काफी ज़र आई जी लिए तो यार वीडियो को लास्त तक देखना तो यहां पर द देखो यहां पर आने की बाद सामदी के तरफ लिकाइब लिकिल आपलीएग की लिए च्छुँच कर दोकně यहां लेंदिंक तो यहां पर लेंडिंग करने लिए तो ही दी मेरा मार इरंगल वगेरा जो भी मैं पर चाहिए कमेंट करके जरूर से बताना बाकिया आप लोग देख लो यहां पर ने यह बड़े वाले पर आप लोगो नहीं चड़ सकते पॉइंट नमर टेन में आपको बताऊंगा यह जो टेंक देखने को मिलते इसके उपर कैसे काफी लेकिन उससे पहले एक मोश्ट इंपोटेंट बात हमारे चिला रहे क्या के धूप नहीं नीकला ना थंडी बहुत है तो भाई चिला रही हो ना थंड के मारे तो भाई बस थोड़ा आवाज आ जाए तब एक रहुन इगनोर करना तो देखो आपको क्या करना होगा यहां प होडा सा कफीर सफ तक यहां पर आज़िए यह यह फेकर त्व चरक्रेंट बाद था सब्सक्राइब अच्चा हरा तो तुम तो ठीक है?